C.I.E.T. N.C.E.R.T. Presents Trilingual Dictionary of Geography for Schools भूगोल विद्यालायों के लिए त्रिभाशी शब्द कोश जोग्राफिया के लुगत स्कूलों के लिए सहलसानी Index Letter I Ice Page 62 Ice Age Page 62 Iceberg Page 62 Ice Sheet Page 62 Igneous Rock Page 62 Immigration Page 62 Imports Page 62 Impervious Page 62 Indented Coastline Page 62 Page 62 Indian Standard Time IST Page 63 Industrial Complex or Region Page 63 Industrial Disaster Page 63 Industrial Revolution Page 63 Industry Page 63 Industry Page 63 Inland Drainage Inland Drainage Page 64 Inlet Page 64 Inlet Insulation Page 64 Inundation Canal Page 64 Intensive Agriculture Contour Page 65 Page 65 Page 65 Intertropical Convergence Zone Isoheline Isoheline Page 66 Isohyet Page 66 Isopleth Isofleth Page 66 Isofleth Page 66 Isofleth Isofleth Page 66 Now let's move to letter I of the Dictionary of Geography starting at page 62 Isofleth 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 Water in its solid form resulting due to freezing of water or condensation of water vapor in the atmosphere with fall in temperature below freezing point Isofleth जल की ठोस अवस्था जो वायू मंडल में तापमान के हिमांक से नीचे आने के कारण जल के जमने से अथवा जल वाश्प के संगनन से होती है बर्फ Ice Age A period in the Earth's history when ice covered large parts of the continents extending towards the equator and accompanied by a considerable lowering of surface temperatures of the Earth. Himyug Himkal प्रित्वी के इतिहास में वह युग या काल जब प्रित्वी पर धरातलिये तापमान में भारी गिरावट आने के कारण महद्वीपों के बड़े भाग पर हिम चादरों का विस्तार विशुवत वृत की ओर हुआ बर्फानी जमाना जमीन की तारिख का ऐसा समाना जब खते इस्तिवा की तरफ पहले बर्रे आजमों के बड़े हिस्से को बर्फ धके हुई था और साथ ही सतहे जमीन का दरजय हरारत काबिले जिकरतोर से गिर रहा था Iceberg A large mass of ice floating in the sea, which has broken away from a glacier or an ice sheet and is at least five meters high above the sea level Plavi Himshell समुद्र में प्लावित तैरता हुआ हिम का एक बहुत बड़ा खंड जो किसी हिम चादर या हिमनद से तूट कर आया हो और उसकी उचाई समुद्र की सतह से कम से कम पाँच मीटर हो समंदर में तैरता हुआ बर्फ का बड़ा टुकड़ा जो किसी ग्लेशियर या बर्फानी चादर से तूट कर अलग हो गया हो और सतह समंदर से तकरीबन पाँच मीटर की बुलंदी पर हो आइस कैप अ स्मॉल एरिया फ्यू स्क्वेर किलोमीटर विद पर्मनेंस नो कवर हिम चत्रक एक छोटा क्षेत्र कुछ वर्ग किलोमीटर जो स्थाई रूप से हिम से अच्छा दित हो बर्फानी मुकदा चंद किलोमीटर का एक मुक्तसर रखबा जिस पर मुस्तकिल बर्फानी गलाफ चड़ा रहता है आइस शीट अ लाज एरिया कवर्द विद अ कंटिनुवस थिक कवर अफ आइस such areas are associated with land masses of higher latitudes such as Antarctic and Greenland हिम चादर एक बड़ा क्षेत्र जो हिम की एक मोटी अविच्छिन परत से ढखा होता है ऐसे क्षेत्र उच अक्षान्षों से संबंधित हैं जैसे अंटाक्टिका और Greenland बर्फानी चादर बर्फ की मुसलसल मोटी परत से धका हुआ बड़ा इलाका ऐसे इलाके ज्यादा उचे अर्जल बलत के इलाकों से तालुक रखते हैं मसलन अंटाक्टिक और Greenland Igneous Rocks Rocks formed as a result of crystallization and solidification of magma either below the earth's surface or above it Agneous Shell प्रिथ्वी की सतह पर या उसके नीचे magma के क्रिस्टली करण और ठोस होने के कारण निर्मित शैल आतिशी चटान सतह जमीन के ऊपर या नीचे आतिश विशानी मादे की बिल्लोर कारी और इंजुमात के अमल से बनने वाली चटाने Immigration The process by which a person moves out from his or her country to another country for living there permanently Every country has its own immigration policy for controlling the number and nature of immigration आप्रवास वह प्रक्रिया जो किसी व्यक्ति के एक देश से दूसरे देश में आकर स्थाई रूप से बसने को व्यक्त करती है प्रत्येक राश्ट्र की अपनी आप्रवास नीती होती है जो आप्रवास की प्रवृत्ति और संख्या को नियंत्रित करती है तरके वतन ऐसा आमर जिसमें कोई शखस अपने वतन से निकल कर मुस्तकल तौर पर रहने के लिए किसी दूसरे मुल्क में चला जाता है तरके वतन करने वाले अफराद की तादाद और नौईयत पर काबू रखने के लिए हर मुल्क की अपनी इमिगरेशन पॉलिसी होती है आयात किसी देश या राष्ट्र द्वारा अपनी आवश्चक्ताओं को पूरा करने के लिए दूसरे देशों से खरीदे गए माल और सुविधाएं अपनी जरूरियात पूरी करने के लिए एक मुल्क का दूसरे मुल्क से अशिया और खिदमात हासिल करना Impervious A type of rock that is non-porous and does not absorb water. Due to absence of any crack or fissure, water cannot pass through it. Example, granite and slate Abhedyya एक प्रकार की shell जो असरंध्र हो एवं जल को ना सोखे. किसी दरार या संधी के ना होने के कारण जल इसमें से होकर नहीं जा सकता है. उदाहरन के लिए granite एवं slate गैर मसामी एक किस्म की चटान जो गैर मसामी होती है और पानी को जजब नहीं करती. कोई चटखन या दरार ना होने से पानी इसमें होकर नहीं गुजर सकता. मसलन ग्रीन आइट और slate Indented Coast Line A long, highly zigzagged coastline with alternate creeps and capes or bays and headlands. That is, the Norwegian coast. Page 63 दंतुरित तटरेखा एक लंबी और बहुत अधिक कटी फटी आरी के दातों की तरह या तेड़ी मेडी तटरेखा जिसमें अंतरीप और सक्री खाडी एकांतर पर प्रत्यावर्ती होते हैं. उदाहरन के लिए नौर्वे का तट नाहम्वार साहिली खत मुतबादिल बिलो और रास्तो या खाडियों और रासो वाला लंबा और बहुत तेड़ा मेह साहिली खत मसलन, नौर्वे का साहिल भारत के मानक देशांतर अर्थात 82 दिग्री तीस मिनट पूर्व का स्थानिय समय हिंदुस्तानी मेयारी वक्त हिंदुस्तान का मेयारी निस्फल निहार यानी 82 दिगरी तीस मिनट मश्रिक पर मकामी वक्त जो ग्रीनिच उसत वक्त से 5 गंटा तीस मिनट आगे है A set of specific industries located close to each other for sharing benefits of agglomeration. Occasionally, the government provides basic facilities at one place to promote such concentration. कुछ विशिष्ट उद्योगों का एक वर्ग, जो समूहन का लाभ लेने के लिए एक दूसरे के पास अवस्थित होते हैं. कभी कभी सरकार किसी स्थान पर ऐसे संकेंद्रन को बढ़ावा देने के लिए कुछ मूल भूत सुविधाई भी देती है. सनती आहाता या खित्ता हदबस्तगी के फवाइद में इश्टिराख के लिए एक दूसरे से मुद्तसिल वाके मखसूस सनतों का मजमूवा. बाज आखात, हकूमत इस तरह के मजमूवाँ को फरोग देने के लिए बुनियादी सहूलते फराहम करती है. इंडस्ट्रियल डिजास्टर डिजास्टर कॉस्ट बाइ टेकनिकल फेलियर और इंप्रोपर हैंडलिंग ओफ हैजड़स इंडस्ट्रियल मटीरियल्स. औद्योगिक आपदा खतरनाक औद्योगिक सामगरियों के घलत संचालन से या तक्नीकी खराबी के कारण आई आपदा. सनती तबाहकारी तक्नीकी खराबी या खतरनाक सनती मादों के नामूजों इस्तिमाल से पैदा होने वाली तबाही. इंडस्ट्रियल रेवलूशन The major changes brought in manufacturing, due to development of technology and power, causing shift from hand-operated tools to power-driven machinery in the middle of the 18th century in England, which spread to other parts of Europe. This transformation not only increased production, but improved quality of life in all aspects. अध्योगिक क्रांथ इंग्लिंड में मध्य 18 भी शताब्दी में प्रोध्योगिकी और शक्ती के क्षेत्र में विकास के कारण निर्मान उद्योग में भारी परिवर्तन आया. इससे हाथों द्वारा चलाये जाने वाले यंत्रों के स्थान पर शक्ती संचालित मशीनों का उप्योग होने लगा और इसका विस्तार अन्य इरोप्य देशों में भी हुआ. इस परिवर्तन ने ना सिर्फ उत्वादन को बढ़ाया, अपितु जीवन की गुणवत्ता के हर पहलू को बहतर बनाया. सनती इनकलाब टेकनोलोजी और तवनाई की तरक्वी के सबब मस्नुवात साजी में होने वाली एहम तबदीलिया. इससे अठारवी सदी के इंगलेंट में दस्ती और जारों की जगा बिजली से चलने वाली मशीनरी इस्तिमाल की जाने लगी, और फिर वो यॉरप के दीकर हिस्सों में फैल गई. इसका आया पलट से ना सिर्फ पैदावार में इजावा हुआ, बलके में आरे जिंदगी में भी हर एतबार से बहतरी आई. Industry. In a broader sense, it refers to any business activity, example, tourism and entertainment. But, in common usage, it is related to an economic activity connected with production of goods and extraction of minerals. उद्योग व्यापक रूप से इसका तातपर्य, किसी भी व्यावसाई क्रिया, जैसे परियतन और मनोरंजन से है. परन्तु सामानी रूप से इसका प्रयोग ऐसी आर्थिक क्रिया के लिए होता है, जिसका संबंध वस्तूओं के उत्पादन खनिजों को निकालने से है. वसी तर मानी में इससे मुराद कोई भी कारुबारी सरगर्मी है, मसलन सयाहत और तफरीह, लेकिन आम मफ्हूम में इसका तालुग उस अक्तिसादी सरगर्मी से है, जो अश्या के पैदावार और मादनियात के निकालने से वाबस्ता है. Infiltration The process of entering of the water into the soil profile through the pores and openings. It is different from percolation, which means flow of water through soil. Antahasyandan मृदा या किसी सरंद्र पदार्थ में छिद्रों और विवरों द्वारा जल के रिसने की प्रक्रिया, जो नीचे की ओर होती है. यह परिस्रवन की प्रक्रिया से भिन्न है, जिसमें जल मृदा में प्रवाहित होता है. Nufooziyat मसामात और सुराखों के जरिये पानी का मिट्टी के ढाचे में दाखिल होना. यह अमल रसाव से मुक्तलिफ है, जिसका मतलब मिट्टी पर से पानी का बहना है. Page 64 Inland Drainage A drainage system in which the water of the rivers do not reach the oceans but fall into an inland sea or lake. Example, the Tarim Basin in Central Asia. अंतहस थलिये अपवाह वह अपवाह तंत्र जिसमें नदियों का जल महसागरों तक नहीं पहुचता, बलकि किसी आंतरिक समुद्र या जील में गिरता है, जैसे मध्य एशिया में तारिम बेसिन. अंदुरूनी पननिकासी पननिकासी का ऐसा निजाम जिसमें दर्याओं का पानी समंदरों तक नहीं पहुचता, बलकि किसी अंदुरूनी दर्या या जील में गिर जाता है. मसलन, वस्त एशिया का तारिम बेसिन. Inland Sea A large body of brackish water located in the interior of a landmass without having any connection with the open sea. Example, Black Sea अंतह समुद्र खारे पानी का एक बड़ा जलाश है जो स्थल भाग के आंतरिक भाग में हो और खुले सागर या महसागर से ना जुड़ा हो, जैसे काला सागर. अंदुरूनी दर्या किसी कित्ताए जमीन के अंदुरूनी हिस्से में वाके शोरियत आमेज आप गीरा, जिसका खुले समंदर से कोई तालुक ना हो, मसलन बहरे अस्वद. इनलिट अ शोर्ट नैरो ओपनिंग दाट कनेक्ट्स अ स्मॉल बोड़ी ओफ वाटर विद लाजवन. निवेशिका प्रवेशद्वार एक छोटा और सक्रा मुख या मार्ग जो एक छोटे जलभाग को एक बड़े जलाश है, सागर या महसागर से जोडता है. तंग खाड़ी कोई छोटा तंग दाहाना जो छोटे आप गीरे को बड़े आप गीरे से मिलाता हो. Insulation It refers to the intensity or amount of solar radiation, both diffused and direct, received on an unit area of the Earth's surface at a specific time on a specified surface. It varies with the latitudes. The word is formed from incoming solar radiation. सूर्या तब इसका तातपर्य सौर विकिरन की मात्रा या उसकी तीवरता से है, जो सीधे और विसरित रूप में धरातल के एक इकाइक शेत्र पर किसी विशेश समय और विशेश सतह पर ग्रहन की जाती है. इसमें अक्षांश के साथ अंतर आता है. ये शब्द आगमी सौर विकिरन से लिया गया है. अशौ शमसी इससे मुराद नफूजी और बराहे रास शमसी अशा की शिदद या मिकदार है, जो सतह जमीन के फी एकाइ रखबे पर मख्सूस वक्त में मख्सूस सतह पर पड़ता है. ये मुख्तलिफ अर्जुल बलत के साथ बदलता है. ये लब्स, इनकमिंग, आना, सोलर, शमसी, रेडियेशन, अशा से बना हुआ है. Inundation Canal Canals meant for diverting flood waters, for checking floods and irrigating fields. These canals are seasonal. अपलावन नहर बाढ़ के जल को दूसरी दिशा में प्रवाहित करने के लिए बनाई गई नहरें, जो मौसमी होती हैं, और बाढ़ की रोक्थाम और खेतों की सिचाई के लिए बनाई जाती हैं. पहवीली नहर सैलाब रोकने और खेतों में आप पाशी के लिए सैलाब का रुख फेरने के मक्सद से बनाई गई नहरें ये नहरें मौसमी नौयत की होती है Intensive Agriculture A type of farming in which large amounts of capital and labor are applied per unit area of land in order to obtain high yield गेहन क्रिशी प्रती इकाई भूमी पर भारी मात्रा में पूंजी और श्रम लगा कर अधिक फसल प्राप्त करने के उद्देश्य से की जाने वाली क्रिशी अमीक जराद काश्टकारी की वो कस्म जिसमें ज्यादा पैदावार हासिल करने के लिए जमीन के फी इकाई रखबे पर बड़ी मिकदार में सरमाया और मजदूर लगाय जाते है Intensive Commercial Agriculture A type of intensive farming in which agriculture produce is mainly for the market Example such as fruits, vegetables and flowers enter into national and international trade गहन वानिज्य क्रिशी एक प्रकार की गहन क्रिशी जिसके क्रिशी उतपाद मुख्य तह बाजारों के लिए ही होते हैं जैसे राश्ट्रिय एवं अंतराश्ट्रिय व्यापार के लिए फल, सबजियों और फूलों की खेती अमियक तिजारती जराद वसे पैमाने पर की जाने वाली काश्टकारी के खिस्न जिसमें जरई पैदावार खास तोर पर बाजार के लिए होती हैं मसलन फल, सबसिया और फूल, कौमी और बैनुल अक्वामी तिजारत का हिस्सा बनते हैं Intensive Subsistence Agriculture A type of intensive farming practiced in areas of high population pressure on land. Example, Monsoon Asia On small plots, farmers use simple tools and apply more labor, high doses of biochemical fertilizers and pesticides and provide irrigation for obtaining high production. The produce is mainly for consumption. गेहन निर्वाह क्रिशी एक प्रकार की गेहन खेती, जो भूमी पर उच्च जनसंख्या दबावाले क्षेत्रों, जैसे Monsoon Asia में की जाती है. खेतों के छोटे टुकडों पर किसान साधारन औजारों या उपकरणों की मदद, सिचाई और बहुत अधिक मात्रा में श्रम, जैव रासाइनिक उर्वरक और कीट नाशकों का उपियोग करके बहुत अधिक उत्पादन प्राप्त करता है, जो मुख्य रूप से स्वह अपभोग के लिए होता है। प्राशी का इंतिजाम करती है, ये पैदवार खास्ताओर पर मकामी इस्तिमाल के लिए की जाती है। अधिक फसलों को उगाने की प्रथा, जिसमें भिन फसलों को अलग समय पर बोया और काटा जाता है, जिस सिम्रिदा के पोशक तत्वों की सुरक्षा होती है और उसे वर्षा के जल बहाव से रोका जा सकता है। बैन फसली काश्त बोथ east and west to avoid land areas in the Pacific Ocean. The date to the east of this line is 24 hours earlier than to the west. It means that while crossing this line eastwards, one day is to be repeated. One day is omitted when the line is crossed travelling westward. अंतर राष्ट्रिये तिथी रेखा अंतर राष्ट्रिये समझोते के अनुसार तै की गई तिथी परिवर्तन की रेखा, जो लगभग 180 डिग्री देशांतर का अनुसरन करती है। प्रशांत महासागर में स्थित स्थल भागों को बचाते हुए, यह 180 डिग्री से थोड़ा पूर्व या पश्चिम की सकती है। इस रेखा के पूर्व में समय इसके पश्चिम के समय से 24 घंटा एक दिन पहले होता है। अतह इस रेखा को पार करके पूर्व की ओर जाने पर उस तिथी को फिर दुहराना पड़ता है। जबकि इस रेखा को पार करके पश्चिम की ओर जाने पर एक दिन तिथी घटाना पड़ता है। और खुश्की के हिस्सों फशूसन बहरुल काहिल से बचने के लिए थोड़ा सा मश्रिक वा मगरिब में मुनहरिफ है। इस खत के मश्रिक में तारीख मगरिब के मुकाबले में 24 घंटे पहले पड़ती है। इसका मतलब ये है कि मश्रिक की तरफ इस खत को उबूर करते हुए एक दिन दोहराना पड़ता है और मगरिब की तरफ सफर करते हुए इस खत को उबूर करते हैं तो एक दिन हजफ कर दिया जाता है। अंतराष्ट्रिय या विदेश व्यापार राष्ट्रों के बीच व्यापार जिसमें माल और सेवाओं की खरीद आयात और विक्री निरियात जो अधिशेश, अधिक्य और कमी, अभाव को ध्यान में रख कर किया जाता है। किसी राष्ट्र का व्यापार संतुलन अनकूलन तब होता है, जब उसके आयात के मूल्य से निरियात के मूल्य की अधिक्ता हो। बैन अलगवामी तिजारत अशिया और खिदमात की ज्यात्ती और किल्लत के पेशे नजर, दो मुल्कों के धर्मियान उनकी खरीद और फरोख्त के लिए की जाने वाली तिजारत, किसी मुल्क का तिजारती तवाजुन उसकी दरामदात के मुकाबले में बरामदात के फाज पर होता है स्थान की उचाई की श्रिंखला की सहायता से मान्चित्र पर समोच्च रेखाओं का रिखांकन हायती तहरीफ निशानदार Option हायती तहरीफे निशानदार बुलंदियों की मदद से किसी नक्षे पर हायते कंचोर बनाना Intertropical Convergence Zone ITCZ It is a zone of convergence between airstreams from North and South Hemisphere located at or near the equator. It is characterized by low atmospheric pressure and ascending air currents. In India, ITCZ shifts its position about 5 degrees north of the equator over the Ganga Plain during summer. अंतह उष्ण कटिबंध ही अभिसरण क्षेत्र विशुवत वृत्त के उपर या उसके निकट अवस्थित क्षेत्र जहां उत्तरी और दक्षणी गोलार्धों की वायुधाराओं का अभिसरन होता है. इसकी विशेशता निम्न वायुदाब और उपर उठती वायुधाराएं या प्रवाह है. भारत में यह कटिबंध ग्रीश मृतू में गंगा के मैदानी भाग के उपर विशुवत वृत्त से पाँच डिगरी उत्तर खिसक जाता है. ITCZ तहरीफी तकारुबी इलाका ये खते इस्तिवाई या उसके करीब वाके शुमाली और जुनूबी निस्फ कुर्रे की हवाई लहरों की दर्मियान तकारुबी इलाका है. पस्त फिजाई दबाव और उपर उठती हुई हवाई रूएं इसकी खुसूसियात है. हिंदुस्तान में ITCZ मौसमे गर्मा के दोरान पते इस्तिवा के तकरीबन 5 डिगरी शुमाल पर गंगा के मैदान के ऊपर अपना मकाम तब्दील करता है. Intrusive Igneous Rock An igneous rock formed below the earth's surface due to cooling of molten magma thrust inside existing crustal rock. Compared to extrusive Igneous rocks, these rocks have larger grain because of slow cooling of magma. See also Batholith. अंतरवेधी आगनेय शैल पृत्वी की सतह के नीचे वर्तमान भूपरपटिये शैलों के अंदर पिघले मैगमा के ठंडा होने से बनी शैल. बहिर वेधी आगनेय शैलों की तुलना में इन शैलों के दानों या कणों का आकार मैगमा के धीरे धीरे ठंडा होने के कारण बड़ा होता है. देखें, महासकंद. दाखिली आतिशी चटान आतिशी चटान जमीनी सतह के नीचे मौजूद गिलाफी चटान में बनती है. ये रवा आतिशी मादे के ठंडा होने से बनती है. बैरूनी आतिशी चट्टानों के मुकावले देर से थंडा होने के बाईस इन चट्टानों के दाने बड़े होते हैं मजीद देखें बैथुलित IONOSPHERE An upper layer of atmosphere where free ions and electrons are created by ionization of gas molecules through incoming ultraviolet and X-ray radiation. This layer is located approximately beyond an altitude of 80 km from the surface of the earth. This layer plays an important role in communication. Page 66 आयन मंदल वायू मंदल की उपरी परत जहां मुक्त आयन और इलेक्ट्रॉन का निर्मान, गैस के अनुओं के परा बैंगनी और X-किरनों के विकिरन द्वारा आयनी करण के कारण होता है. यह परत प्रित्वी के धरातल से लगभग 80 km से अधिक उचाई पर स्थित है. यह परत संचार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है. कुर्रे आयोन कुर्रे हवा की उपरी परत जहां बाला बनफशी और X-ray शुवाव के जरिये आयोनी अमल के गैस साल में से आजाद आयोन और इलेक्ट्रॉन बनते है. यह परत सथे जमीन से तकरीबन 80 km की बुलंदी के उपर मौजूद है और मवासलात में एहम किरदार अदा करती है. आल्स ओर आज वर आल्स शुवाव के अटर आजाद आयोनी अना आज से लेक्ट्रॉन बने इंटी बने वाट्रॉन ब इना इन परताद रहा वाक्ट्रॉन अर्जावी पर जल का स्प्रिंकलर, नालियों और नहरों द्वारा कृत्रिम रूप से वितरन और उपयोग जो पा पौदों की व्रिद्धी के लिए किया जाता है। जहां वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती है, सिचाई के बिना खेती संभव नहीं है। उन क्षेत्रों में जहां वर्षा 50 सेंटीमीटर तक होती है, वहां भी सिचाई करना उपियोगी है। आपपाशी सथे जमीन पर पौदों की अफजाईश और देखभाल के लिए नहरों, पवारों और गड़ों की मसनुई तकसीम और इस्तिमाल। 25 सेंटीमीटर से कम बारिश वाले इलाकों में काश्टकारी बगर आपपाशी के मुम्किन नहीं है। ऐसे इलाकों में जहां बार स्रीलंका ग्रीनलंड सबसे बड़ा द्वीप है। जजीरा पानी से मुकमल तौर पर घिरा हुआ जमीन का इलाका। मसलन स्रीलंका। ग्रीनलंड सबसे बड़ा जजीरा है। आइसोबार A line drawn on a map joining the places having the same atmospheric pressure reduced to the sea level. समदाब रेखा मानचित्र पर खीची गई वे रेखाएं जो समुद्र तल के संदर्भ में पाठ्यांक को संशोधित करके एक समान तापमान वाले स्थानों को जोडती हैं। मसावी दबाव खत सथै समंदर से यकसा फजाई दबाव वाले मकामात को जोडने वाली नक्षे पर खीची गई लकीर। आइसोहेलीन आइसोहेलीन जोडने वाली नक्षे पर खीची गई लकीर। आइसोपलेत अलाइन ड्राउन ओन अमाप, कनेक्टिंग पॉइंट्स दैटा इक्वल इन रिस्पेक्ट ओफ सम कॉंटिटी। मानचित्र पर खीची गई वह रेखा जो किसी भी मात्रा के संदर्भ में बराबर या समान मान के स्थानों को मिलाती है। मसावी कदरेखत किसी मिकदार के एतिबार से यकसा नुक्तों को मिलाने वाली नक्षे पर खीची गई लकीर आइसोथर्म A line drawn on a map joining places having the same temperature reduced to the sea level समताप रेखाएं मांचित्र पर खीची गई वे रेखाएं जो समुद्र तल के संदर्भ में पाठ्यांग को संशोधित करके एक समान वायुदाब वाले स्थानों को जोडती है मसावी हरारत खत सथे समंदर से यकसा दरजय हरारत वाले मकामात को जोडने वाली नक्षे पर खीची गई लकीर इस्थमस A narrow tract of land separating two bodies of water स्थल संयोजक दो जल राशियों को अलग करने वाली भूमी की एक सक्री पट्टी खाक नाए दो तंग आप गीरों को अलग करने वाला खुश की काई लाका Letter I of Trilingual Dictionary of Geography for Schools ends here Read by Neeraj Yadav and Sumbul Shakil You were just listening to this presentation Project Coordination Rajesh Nimesh Subject Coordination Prof. Savita Sinha Project Advise Dr. Bharti Kaushik Technical Coordination Battilang Lindo Framework Advise Ajit Horo Assistance in Production Kusum Lata Produced and Directed by Vandana Arimardhan And this presentation is brought to you by C.I.E.T. N.C.E.R.T. New Delhi, India